हाय एवरीवन, सो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Accenture की हायरिंग के बारे में। सो Accenture Hiring Updates के बारे में हम बात करेंगे because the reason is जो अभी मैंने रिसेंटली Accenture की वीडियो डाली थी, सो आप लोगों ने कमेंट सेक्शन भर दिया है पूरा कमेंट कर कर करके क्या आप लोगों को बहुत सारे डाउट्स आ रहे थे। So we will clear all the doubts and ऊपर से अभी हायरिंग में क्या चीज चल रही है, so definitely I will update about it. Okay, so first of all talking about Accenture, तो यहाँ पर दो रोल्स हैं, आपको पता ही होगा, पीएडीए और एसएसए रोल। इसके लिए 2021 से लेकर 2024 बैच एलिजिबल था अप्लाई करने के लिए एंड काफी सारे बच्चों ने यहाँ पर ऑफ कैंपस में जो एप्लीकेशन थी वो डाली थी, ठीक है। अब ये जो अप्लाई किया इसकी जो टाइमलाइन है वो काफी ज्यादा मैटर करती है कि आपने किस वक्त पर अप्लाई किया, ठीक है। तो मोड था ऑफ कैंपस और अभी स्टेटस है test and interview ongoing. So अभी करंटली फिफ्थ या सिक्स्थ फेज चल रहा है Accenture का, जिसके अभी रिसेंटली टेस्ट गए थे, आउट हुए थे और अभी यहाँ पर इंटरव्यूज भी ऑनगोइंग में है, ठीक है। अभी कल और आज में काफी सारे बच्चों के इंटरव्यूज हुए हैं, जो आज मेरे ग्रुप में आपको पता होगा कि इंटरव्यूज आज चल रहे थे Accenture के, काफी सारे बच्चे अटेम्प्ट कर रहे थे आज इंटरव्यू को। Now talking about इसके आगे का प्रोसेस, तो सबसे पहले we will start with Accenture 2025 batch. So off campus में अभी इसकी जो हायरिंग है वो नेक्स्ट ईयर 2025 में ही अनाउंस हमें देखने को मिलेगी। जो ऑन कैंपस में उसमें अभी 2025 ऑन गोइंग है, जिसमें ऑलरेडी काफी सारे कॉलेजेस में पहले ही Accenture कंडक्ट करा चुकी थी हायरिंग। अभी नई प्रोफाइल एक इंट्रोड्यूस करी है ए ई एच करके, जिसकी मैंने लास्ट वीडियो डाली थी, और उसके लिए अभी हायरिंग्स जो है वो ऑन गोइंग चल रही है। Now talking about not receive the test, this is the biggest doubt कि भैया हमें टेस्ट रिसीव ही नहीं हुआ एक भी बार। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको एक चीज क्लियर करना चाहता हूं, ठीक है, your profile not shortlisted, this is the main and important point, क्योंकि काफी बच्चे इस चीज को समझ ही नहीं रहे हैं। देखो Accenture ये कभी भी नहीं बोलती है कि अगर आप अप्लाई करोगे तो अप्लाई करने के बाद you will get the test. ये बात सच है कि बहुत सारे बच्चों को टेस्ट आते हैं, बट ये कंफ्यूजन मैं दूर करना चाहता हूं, Accenture ने ये नहीं बोला है कि अगर आप अप्लाई करोगे तो आपको टेस्ट आ ही जाएगा। They said कि जब आप अप्लाई करोगे, अप्लाई करने के बाद शॉर्टलिस्टिंग स्क्रीनिंग होगी, उसके बाद टेस्ट आएगा। सो, अगर आपको टेस्ट नहीं आया है, देयर इज टू पॉसिबिलिटी। पहला तो हो सकता है कि आपने अप्लाई लेट किया हो, ये भी एक पॉसिबिलिटी है, क्योंकि जो बच्चों ने जल्दी अप्लाई किया था मेजरली उनको टेस्ट आ गए हैं। आपने काफी लेट अप्लाई किया है, ये भी पॉसिबिलिटी है। लेट से मतलब ये है कि आपने 2024 में फरवरी के बाद अप्लाई किया है, ठीक है। एक और जो चांस है वो ये है कि आपको यहाँ पर प्रोफाइल जो है उसको शॉर्टलिस्ट ना किया गया हो, ये एक बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है। अगर आपकी प्रोफाइल को शॉर्टलिस्ट नहीं किया गया है तो भी in this situation you will not get the test and any update from Accenture. So ये भी एक पॉसिबिलिटी है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मैंने अप्लाई किया था, उसी दिन काफी सारे और बच्चों ने भी अप्लाई किया था, but they got the test, I did not got the test, so there is a possibility कि आपको यहाँ पर Accenture की तरफ से शॉर्टलिस्ट नहीं किया गया। दूसरी बात, अगर थोड़ा आपने लेट अप्लाई किया है so there is a possibility कि आने वाले नेक्स्ट फेजेस में यहाँ पर जो टेस्ट है वो आपको रिसीव हो जाए। So currently wait for assessment if you applied little bit late after February और मार्च। ओके, नाउ आगे बढ़ते हुए the next doubt is reactivation link. So this is a very important thing because आज भी मेरे को बच्चों ने इन्फॉर्म किया, कुछ दिनों पहले भी किया था कि जिन बच्चों ने फरवरी या फरवरी से पहले अप्लाई कर दिया था, they got the reactivation link from Accenture and they were able to apply in that. So ये क्या मतलब है? तो देखो इसका मतलब ये है Re-Activation Link किनको आती है। अगर आप दो टाइप के बच्चे होते हैं, ये स्टूडेंट है, दो टाइप के बच्चे हैं, या तो इसको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, ठीक है, या तो शॉर्टलिस्ट होगा या नहीं होगा। लेकिन सपोज इस बच्चे ने कोई एप्लीकेशन डाली, अब वो एप्लीकेशन को डाले हुए टोटल सिक्स मंथ्स हो गए, बट ना तो उसको टेस्ट आया, ना ही Accenture की टीम ने उसको not shortlisted में डाला हुआ है। मतलब ऐसा भी नहीं है कि उसके रेज्यूम को रिजेक्ट कर दिया है, बट Test Link नहीं आया। अगर ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो जाती है और सिक्स मंथ्स हो जाते हैं तो generally the students get the Re-Activation mail. अगर आप उस Re-Activation mail के थ्रू दोबारा से एप्लीकेशन डालते हो तो आपकी एप्लीकेशन को एक बार दोबारा से रिफ्रेश कर दिया जाता है एंड वो दोबारा से रिक्रूटर्स के पास चली जाती है कि हाँ भाई आ, इस बच्चे को अभी तक टेस्ट मेल नहीं गया है। ओके, फिर इसलिए Re-Activation Link is very important. अगर you got the Re-Activation Link, आपको टेस्ट नहीं आया है, मस्ट अप्लाई दिस। अगर आपको ऑलरेडी टेस्ट आ चुका है and then you got the Re-Activation Link, please do not apply. Then आगे बढ़ते हैं, what is freeze? So freeze एक ऐसी कंडीशन है, you can not apply even after completing six months cooling period until you get the Re-Activation Link. So basically freezing काफी बच्चे पूछते हैं कि मेरे को तो अप्लाई करे हुए वन साल हो चुका है, एक ईयर हो गया, लेकिन तब भी मेरा आ रहा है ऑलरेडी अप्लाइड, ठीक है, ऑलरेडी अप्लाइड, या फिर मैं रजिस्टर नहीं कर पा रहा हूं। This condition is called freeze, मतलब आपकी एप्लीकेशन को यहां पर होल्ड या फ्रीज पर डाल दिया गया है, may be because of shortlisting या और भी कुछ रीजन हो, उनको रिक्वायरमेंट नहीं है या जो भी है। अगर आप फ्रीज मोड में डाल दिए गए हो, so even after completing the six months, and इसका कोई डिफाइंड पीरियड नहीं है, because even some students comment कि उनको टू इयर्स हो चुके हैं, टू इयर्स पहले उनकी एप्लीकेशन थी, लेकिन तब भी वो अभी तक अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं, दो साल हो चुके हैं। सो इसलिए this this is called freeze period. Okay, so, uh, अगर फ्रीज पीरियड में है तो इसका कुछ भरोसा नहीं है कि ये कब खत्म होगा। Then we will talk about what is onboarding update. So if you already completed your whole process, so first of all I want to tell you guys कि जो onboarding थी Accenture की वो मेजरली अगस्त से स्टार्ट हो गई थी। Some students got their onboarding update for fifteenth August, uh, fourteenth August, okay. Then कुछ स्टूडेंट्स की और भी onboarding हुई थी सेकेंड सितंबर, नाइन्थ सितंबर, ये कुछ डेट थे। And some students are still waiting for the onboarding update. So first of all, Accenture onboarding process is very slow.
You need to wait long, ठीक है, it is the possibility because जो लास्ट ईयर बच्चे, uh, हायर हुए थे from 2023 batch, some students got the onboarding in April May month, April May month, okay, April से मई मंथ में उनका Onboarding हुआ नेक्स्ट ईयर मतलब 2024 में। So yes, the onboarding can take up to 1 year, totally depending upon के कैसे क्या चीजें हो रही हैं। By the way make sure कि आप बैकग्राउंड वेरिफिकेशन अपना टाइम टू टाइम एंड करें। अगर आपका टाइम टू टाइम एंड नहीं हो पाता है बीसीजी, सो क्या होगा कि ये आपको नेक्स्ट साइकिल ऑफ Onboarding में डाल देते हैं और उससे आपकी प्रोसेस जो है वो यहाँ पर लेट हो जाती है। Okay, so I hope you guys like the all the updates around Accenture, Accenture hiring and अभी क्या चल रहा है, एंड आपको ये सारे अपडेट्स पसंद आए होंगे। Thank you so much for watching.